इंसान जिस सबसे बड़ी तराजदी से गुजर रहा है वो बस यही है उनकी इंद्रियां उन्हें एक तरफा बोध देती हैं तो जीवन विरोधों या विरोधा भासों का धेर बन जाता है इसी लिए हमेशा योग में आपको ब्रह्म महुर्त में उठ जाना चाहिए देखिए इंसान जिस सबसे बड़ी मुसीबत का सामना कर रहा है और जिस सबसे बड़ी तराजदी से गुजर रहा है और सभी जिस सबसे बड़े संगर्ष से जूँचते नजर आते हैं वो बस यही है उनकी इंद्रियों से एक तरफा बोध होता है अगर आप ये देखते हैं तो वो नहीं देख सकते आप रोशनी देखते हैं तो अंधकार नहीं देख सकते आप ध्वनी सुनते हैं तो मौन नहीं सुन पाते तो जीवन विरोधों या विरोधा भासों का धेर बन जाता है इन विरोधा भासों से गुजरते हुए अपना रास्ता ढूणना कितना कश्ट है, विश्वास नहीं होता कितना भ्रम और कितना संघर्ष है अगर ये लगभग एक अरब लोग, अगर आप दस्तावेज बनाएं कि वे कैसे कश्टों से गुजर रहे हैं एक वर्ष में या एक दिन में, बस एक दिन, ये अनंत काल के लिए काफी होगा ये सब सिर्फ इसलिए, क्योंकि उन्होंने जिन्दा रहने के साधनों को जानने का साधन मान लिया है आपको पता होना चाहिए कि रोष्णी क्या है और अंधिरा क्या है अगर आप इससे गुजरना चाहते हैं दुनिया में काम करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि कौन पुरुष है, कौन महिला तो ये अंतर बहुत एक तरफा है वैसे कई माईनों में ये मैंने कहा है, अब तो हर किसी को ये पता है अब ये आम बात हो गई है क्योंकि मैं इस बारे में कुछ समय से बोल रहा हूँ आप यहां एक पुरुष या एक महिला के रूप में बैठे हैं, पर यहां इसलिए हैं क्योंकि एक पुरुष और एक महिला का मिलन हुआ था आपके माता और पिता दोनों आपके अंदर मौजूद है आपका एक महिला या पुरुष होना सिर्फ एक उपरी चीज है, पर आपने इसे बहुत गंभीरता से लिया है, और आप कितने सरकस से गुजरते हैं, पस पुरुष या महिला होना दुनिया में कितना सरकस है, रोश्णी और अंधेरे को भूल जाएए, वो ज्यादा पेचीद रहे हैं, लगातार, बात सिर्फ ये है, आप सोचते हैं कि प्रकाश और अंधेरे के बीच दो अलग-अलग दुनिया है, क्योंकि ऐसा ही दिखाई देता है, दिन में दुनिया एक तरह की लगती है, दुनिया दिन में अलग दिखती है, रात के दौरान दुनिया बिलकुल लेकिन ऐसा नहीं है, दुनिया एक ही है, मुझे लगता है कि आप इस चीज को कुछ हद तक संध्या काल में अनुभव करते हैं, इसलिए सूरज निकलने से पहले उठना हमेशा महत्वपून होता है, क्योंकि आपको कुछ भी करना नहीं है, अगर आप सिर्फ सतर्क रहकर दे संध्या काल में अगर आप जागे रहें, तो आप अनुभव करेंगे कि इंद्रियों के घलत बोद के कारण आपके मन ने चीजों में फर्क किया है, ये बात आपके अंदर समा जाएगी, ऐसा कब होता है, कब? जब, जब पुरुष्ट्री हो, पक्षी फूल हो, लाल नीला हो, जीवन मृत्यू, संध्या काल ये कविता आपने कब लिखी? कब? मुझे लगता है, 2019 में, जब मैं अमेरिका में था, हमारा ट्रिपल आई, इशा एंसिट्यूड अफ इनर साइंसेज, एक शांदार जगा है, प्रकृती के लिहाज से, हमें अभी वो जगा बनानी है, कुछ बन गई है, बहुत कुछ बनानी है, पर प्रकृती के लिहाज से, वो वागई एक शांदार जगा है, और जहां मैं रहता हूँ, वहाँ से आप सूरियास्त से बच नहीं सकते, सूरज ठीक सामने होता है, क्योंकि हमें एक चोटी पर है, और एक घाटी भी है, सूरियास्त के समय सूर्या आपके स्तर पर होता है, ऐसा आमतोर पर समुद्र किन पर होता है, वहां भी थोड़ा सा उपर नीचे होता है, यहां सूर्यास्त के समय सूर्याप के नीचे होता है, तो आप चाहकर भी सूर्यास्त से बिल्कुल नहीं बच सकते, तो जब मैं सूर्यास्त देख रहा था, तब मैंने देखा कि कोई भी इस चीज़ पर ध्यान नहीं रहा है मैं सूर्यास्त की शोभा की बात नहीं कर रहा हूं सूर्यास्त में एक स्पष्ट बदलाव होता है जहां ये और वो नहीं होता बस ये और ये होता है